इस वेडियो में मैं आपको बताऊंगा आप किस तरह G5-U707 मुबाइल में किस तरह मेमरी काट पर पासवर्ड लगा सकते हैं यानि कि आप अगर माय फाइल्स पर पासवर्ड लगाना चाते हैं तो किस तरह लगा सकते हैं मैं आपको बताऊंगा उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अभी मैं अगर open करता हूँ my files तो direct open हो जाती है तो मीनू में जाना है आपको और फिर इस बटन से धार आना है multimedia को open करना है और यहाँ पर आपको नीचे आना है यहाँ पर 8 नमबर पर है my files तो मैं इसे open करता हूँ तो यह direct open हो रही है मुझे इस पर password लगाना है तो किस तरह आप my files पर password लगा सकते हैं मैं आपको बताऊँगा अभी back आजाता हूँ अब मैं आपको बताऊँगा किस तरह से हम memory card पर password लगा सकते हैं G5-U707 mobile में तो देखते हैं सबसे पहले आपको यह button दबाना है और फिर इस button से इधर आना है settings को open करना है फिर यहाँ पर आपको security में जाना है उसके बाद आपको यहाँ पर नीचे दिखाई देगा privacy तो नीचे आना है आपको privacy को tick करना है उसके बाद आपको यहाँ पर password इंटर करना है जो आपका होगा मैंने password रखा था 1 2 3 4 और उसके बाद ok करना है फिर आपको कुछ इस तरह दिखाई देगा यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा myfiles तो आपको उसे tick करना है मैं myfiles पर आकर tick करता हूँ बीच का बटन दबाकर और फिर इस बटन से back आ जाता हूँ और अब मैं दोबारा से myfiles पर जाकर देखता हूँ अब password दिखाता है या नहीं तो इस बटन से दर आता हूँ multimedia को open करता हूँ और फिर इहाँ पर नीचे आता हूँ अब मैं myfiles open करके देखता हूँ तो अब यह password मांग रहा है इस तरह से आप memory card पर password लगा सकते हैं तो मैं password इंटर करता हूँ तरह से वाँ चांग